देखो भाई क्या ही तो मस्सा शॉट केल देंगे ये क्या ही तो मतलब बढ़िया शॉट था एकदम मेरे साफ सेथ देखो ये देखना भी वैल येस भाई बिल्कुल बैक फुट पे खड़े रहके इंतिजार किया एंड पंच कर दिया लॉफ्ट एड पंच एंड वो भाई एकदम पढ़िया ही शिक्स के लिए चला गया सो हेलो गाइज मैं हूँ प्राजल भाई याज हम के लिए जारे हैं फाइव ओवर का मैच इंडिया एंड इंग्लेंड का इसलिए क्योंकि नomorph Completely इंग्लेंड तो भाई इंग्लेंड ऑचीटिय मैं यहाँ थैंड वाइ ङ में करना चाहता हो थो देखते इंग्लेंड फील्डिंग करती है कर रहा है भाई फुल किया है तो मतलब छुबमन का पुल है चौका तो मिलना है यह definitely रीप्ले देख सकते हो भाई कई लोग बोल रहे तेक में रीप्ले नहीं दिखा था हूँ एंड भाई it was a very good shot और हाँ इस शॉट से ही याद है भाई शॉट ओफड़ देख यह सारी चीज़ आपको कमेंट कर देनी यह पता चली गया होगा भाई आपको क्या क्या कमेंट करना होदा है बैटिंग रेटिंग पॉलिंग रेटिंग एंड मान आप दा मैच यह सारी चीज़े यह मालब कमेंट करते हो तो इंटरेक्शन भी बढ़ता है चैनल का एंड मुझे वच्छा लगता है तो रोही शर्म आपनी पहली बॉल खेल रहे है एंड पहली ही बॉल पे सामने वा रहा है बाई चौके के लिए एंड इट वुड बी एईजी फोर लॉट्स में खेल रहा है इसका वे रीप्ले देख सकते हो भाई बिल्कुल क्लासिक शॉट भाई अगर 60 या 60 बना दे तो अच्छा टोटल है वह इस पिच्छ पे ओके भा 12 रन तो अबर से आचुके हैं क्या वह 12 के 16 होंगे ओ भाई साब 12 के 13 ही कर लेते हैं अभी 16 करने में काम तमाम हो जाता अरे नहीं यार ये ये स्कैम वाला विकिट मिली जाता है यार गलत बात है भाई क्या बोले रोईच शर्मा भाई दो में चार मना के स्कैम वाला एड बोलर भाई या कलेक्ट करे उसमें ही उनका हाथ विकेट के लग जा इसलिए या आउट है भाई स्कैम का विकिट है ये तो बल पिल्कुल स्कैम का विकेट है ओके क्रिस बोक्स मसेज बिराट कोली पेचला बैस खराब गया था फाई वर वाला वाला विराट बाई का देखो भाई क्या ही तो मस्सा शॉट केल देंगे ये क्या ही तो मतलब बढ़िया शॉट था एकदम मेरे साफ से देखो ये देखना भी वैल यस भाई बिल्कुल बैक फुट पे खड़े रहके इंतिजार किया एंड पंच कर दिया लॉफ्ट एंड पंच एंड वो भाई ए एंड कौन है यार शुबमंगिल का भी विकेट गया वाई रन आउट के चलते बाई दोनों वार रन आउट से विकेट को दिया मैंने क्या कर रहा हूं मैं तो सूर्य कुमार से पहले इशान किशन को लिया हूं मैं वैसे फिलाहाल तो क्रीश पे कोली बाई है एंड गैब मे इसरी पे बाउंटरी मिलेगी क्या वैल क्यू नहीं मिलेग वाई इजी चौका चल जाना चीए मेरे साब से यस चला गया है भाई थोड़ी देर के लिए फील्डर इंट्रेस्टेट था लेकिन पिर उसने भी पगा लगा लिया भाई कि बाल पॉंच के बार है तीन ओवर मे कि तीन ओवर में चालेस रन बना लूँ मैं तो 28 तो बन चुके है 29 अब हो गया है तीन बॉल में 11 रन ओर 40 रन की सोची थी 30 आ चुके दो बॉल पे एक चौका चुका पड़ेगा वैल चौके चुके में से चुका तो पड़ चुका है भाई ओके चुका ही लग रहा था यार दिखने में चौका कोई बात नहीं चौका पड़ चुका है तो एक एडवांस शॉट के लिए देखते हैं सक्सेस्फुल रहते हैं क्या एंड भाई शिक्स के लिए तो नहीं सिंगल के लिए देख लिया है 40 का टार्गेट रखाता मैंने 3 के लिए बट 35 भी सही है 11 बॉल ब है का भाई मैं नहीं बोलूगा लाइट स्पीड क्योंकि बहुत जादा हो जाता है बट या भाई बहुत तेज मारी ये बॉल एक अगर बाउंसर डाल दे नहीं डालेगा बाउंसर भाई सहाब गलत खेल गया मैं एड आउट होता होता बच गया भाई विकेट के बहुत पा है या अदिल रशीद के बास इंट्रेस्टिंग चॉइस एंड भाई उसको पहली बॉल पे मार दिया फॉर फॉर इसको मैं स्वीप के लिए खेल दूना तो चौके के बहुत चांस है देखा मैं कह रहा था मैं स्वीप के लिए खेल दिया तो चौके के अच्छे खासे चां पे भी एक बाउंट्री और मिल जानी चाहिए अ नहीं मिली यार ओली बाई का पिकेट वैल सही है ठीक था कि निक्स खेल के गए भाई तेरा बॉल में चॉप डिसन अगर देखा जाए पांच ओर के वैच के वैच के वैच के वैच सही निक्स है तो इंडियन 360 सूर कुमार पहली बाल पे खेलेंगे आ यार बाई क्यों यार ओ किये कैसे आउट भाई मैं मैं शौर्ट का दुख मना आता तुमने आउट भी देजी है बहुत ही सही ओके बाई इस बाल पे चिचा चीज हा अर्दिक भाई प्लीज येस तवे अर्दिक भाई चा मार दिया है 60 पे बैस 62 बन गए तो सही है मेरे साथ तो 63 का टार्गेट है देखते हैं क्या इंग्लेंड चेस कर पाएगा ओके इस लाइन अप में मैं गल्ती से मोहंबद सिराज कोई लेना भूल गया भाई कि ध्यान से देखी नहीं मैंने वैल ध्यान से देख लेनी चाहिए थी पहली बॉल पर भूवी भाई ने खा लिया है चौका कोगे ज्यादा रन नहीं दे सकता हूं मैं बिकॉस भाई मैं जीतना है ऑपकॉस अरे भाई सहाब वैसे बगवास बोलिंग है यह मेरे एंड से क्योंकि लेक साइड में ही डाल रहा हूं मैं ओके तो भाई एक डालेंगे अब लेक कटर वो भी स्लोवर स्पीड में एंड एज लगवाया है उसमें इन बॉल में आट रन आ चुक है अब थोड़ा कमबैक चाहिए गुबनेश्वर भाई से सिंगल के लिए देखाया एंड सिंगल मिल जाएगा एक इन स्विंग ग्यार कर डाल रहा हूं देखने डेडली होती है क्या वो वेल डेडली थी भाई अगर थोड़ी सी लेंज सही होती आई मिन लाइन सही होती तो भाई बोल्ड था ये पहली बॉल डालने वाला हूं बाउंसर वो भी स्लोवर एज लगके क्या फील्डिंग भाई एज लगके खराब फील्डिंग के चलते सिंगल मिल गया भाई डॉट बॉलती है वोकि तो एक क्रॉसीम डालने वालों फास्टर डिलिवरी देखते है क्या होता है चौका होता है और क्या ही बटलर थोड़ा फॉर्म में यार बटलर को प्राइक से अटाओ मुझे लग रहा है यार यह चेस कर लेंगे आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना चीटिंग नहीं वीडियो का एंड जाके देख लो भाई चुका ही मार दिया कमेंट करके बताना क्या यह चेस कर पाएंगे बाई पेसर थोड़े महंगे सावित हो तो मैं लाया हूँ पिनर एड पहली बॉल पर एज लगवाया आर शुविन बाई ने अशुविन अनना हमेशा चौक अनना यह हेल्स कोई कहला हूँ यह पांच में च्छे है केवल इसका स्ट्राइक रेट सही है बाई क्यों बोला मैं उसका स्ट्राइक सही है मार दिया चक इंड एज है शायर फिल्डर पूंच जाए यह पोंच्च किया भाई यह मेरा अब तक का सबसे यूनिक टह यह एर ने म нужят लगए blockchain और हो को ने करे सकता हो कि जबलो यह पहुत ही अदीप सा एज लगा उस्वीप मारना चाहरा था वह ए बहूत उची बॉल बल कई लेकिन फिल्डर आ गया भाई बाल के नीचे क्योंकि वो इत्ती उची गई ऑफकोस एंड केचाओ चलो बाहर रखेंगे बाल थोड़ी बाहर ही बुलाने का प्रयास एंड एज अड़ना लेकिन शायद एज चल जाएगा चौके के लिए क्योंकि स्लिप मौजूद नहीं थी बाल चौके के लिए तो नीचाएगा डबल एजी ले लिए ट्रेबल के लिए मत भागो भी आउट तर दूगा भी चलो गुल्डी बाहर को लिया हूँ पहली बॉली गूगली डाल रहा हूँ क्या ये वर्क करेगी भाई देखते हैं ये वर्क करी बिलकुल वर्क करी लेकिन बैट्समेन के लिए उसने चक्का मट ये बटलर बटलर बहुत सही केल रहा है भाई इस बटलर को आउट करना पड़ेगा यार किसी तरीके से तो क्या किया जाए कैच अरे कैच भाई डाइविंग कैच का नाम सुनाए हलो अबे डाइविंग कैच का अटेंप्ट तो कर लेते हैं अबे गलत हो रहा है भाई दस में 11 चाहिए अब 10 में 11 कहां से डिफेंड करूं मैं लिटरली ओके एक तो अगली बॉल पर इस लिप लगा रहा हूं मैं बहुत गंदे अज लग रहे हैं इनके ओके भाई फिल सॉल्ट भाई प्लीस थोड़ा हमारे हिट में खेल लो भाई प्लीस आहा चौका बार दिया भाई जहां से फील्डर अटाया उधर ही चौका मार दिया यह मै अब दे चेंज किया जाएगा भाई बिकाज ये विकट उससे भी बहतर था भाई spin देखो कितनी हुई है लिटरली भाई फिन भाई एक बर ये देखो इस बेखो बंद कितनी हुई है यार कहां से पढ़के कहां गई है भाई और स्टम्प बह इतना दूर गई थी और मिड आही तो spin भाई, ball of the day है ये तो, wicket of the day, पलकुल नी भाई, क्या एक और wicket दिला सकते हो, थोड़ी बहुत ही शाही पर क्या मैच में वापसी करा सकते हो, ओके, single है, last over में क्या 5 run defend किये जा सकते है भाई, ओके भाई, बहुत difficult task करने वाला है, 6 में 5 defend करना मजाक नहीं है, भाई, नहीं, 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 यह क्या किया भाई, रोग ले, रोग ले, नहीं, रोका भाई, चौका खा लिया, scores level भाई, पाँच वाल मे is obviously Joss Butler, वैल भाई, शायद हमने टार्गेट जादा बड़ा दिया ही नहीं और बॉलिंग भी बहुत ही जादा बकवास हुई है, बॉलिंग रेटिंग में तो शायद 10 में से दो दोगे तुम मुझे, वैल प्लेयर अफ दमेच दो खि₋, ऑफ यह जो भी है आगर वीडियो पस्रेटा, वीडियो को लाइक बढ़ेरेन अपने दोस्तों पर इवाल हो गहें शेयर कर देना, जिन को भी क्रिकेट वगएरा में इंट्रेस हैं and गेमि के लिए, आनदखाकर कर रहा है तो दिल से धैक o olmak है, कोई बाती बाद मे कर देना कमेंट भाई जरूर से कर देना मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में तो तक के लिए गुडबाई